Deoghar कोषागार से अवैध निकासी के मामले में आज हाईकोर्ट में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेल प्ली पे सुनवाई हुई है। क्या कुछ सामने निकल कर आया है, आइए बात करते हैं उनके सीनियर काउंसिल प्रभात कुमार जी से डायरेक्ट। सर, ये क्या क्या बातें जो है कोर्ट ने कही है, एक सप्ताह का समय दिया है डिफेंडेंट को, तो क्या बातें हैं, क्या ऑब्जर्वेशन है कोर्ट का?
जी हाँ, नहीं, हम लोग का जो पिटीशन फाइल किए थे उसमें हाफ सेंटेंस पर बेल के लिए हम लोग का प्रेयर है, तो उसका जवाब दिए हैं सुप्रीम CBI के तरफ से आया है, तो काउंटर एफिडेविट का हम लोग को रिप्लाई फाइल करने के लिए तथा जो supreme court से हमारा बेल रिजेक्ट हुआ था उसका आदेश को उस काउंटर एफिडेविट में लगा के देने के लिए आदेश किया है और अगली शुक्रवार को इसकी सुनवाई होगी।
हाँ। एक सप्ताह का समय दिया है सीबीआई, मतलब इसी पॉइंट को उसका ग्राउंड यही है कि चूंकि supreme court में बेल रिजेक्ट हो चुका है तो यहाँ पे हाफ सेंटेंस उनका हो चुका है, बावजूद इसके उनको बेल नहीं दिया जाए।
हाँ, उनका मेन कंटेंशन यही है कि हाफ सेंटेंस से ज़्यादा सर्व कर चुके हैं, पर इनका बेल जो है वो supreme court से रिजेक्ट हो चुका है, इसलिए ये न्यायालय जो है उसको बेल नहीं दे सकता।
तो हाईकोर्ट ने उसको भी मंगवाया, उस कॉपी को भी सारे।
नहीं, हम ही को आदेश किया है कि जो रिजेक्ट हुआ है उसकी कॉपी जो है आपके काउंटर एफिडेविट के साथ लगा के दीजिए।
सर, एक बात हम लोग ये जानना चाहेंगे, हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे कि अगर इस मामले में उनको बेल मिल भी जाती है, जैसे उन्होंने हाफ ऑफ the term जो है सेंटेंस का वो उसको पूरा कर लिया है, तो हो सकता है वो उनको बेल ग्रांट भी हो, तो ऐसे सूरत में क्या उनको कोई रेस्पाइट मिलेगा? क्योंकि बाकी जो मामले हो तो उनके ऊपर चल रहा है और कंकरेंट सेंटेंस है उसमें।
जी हाँ, तो वो तो बाकी दो मामले बचेंगे, एक एक करके हम लोग बेल फाइल कर रहे हैं। एक में
कौन कौन से मामले बचेंगे? डोरंडा,
नहीं, डोरंडा नहीं, एक चाईबासा का है और दूसरा दुमका कोषागार का है, तो वो दो मामले बचेंगे।
हाँ, दुमका कोषागार, हाँ,
अब उसका भी हाफ सेंटेंस के नज़दीक पे ही है, तो अब
उसमें तो सर एक एक में ज्यादा ज्यादा भी हुआ, 14 साल का भी।
नहीं तो वो पटना ही से वो केस में सरेंडर किए थे, इसलिए वो हाफ सेंटेंस के नज़दीक ही है।
हाँ,
तो अब उसका जैसे जैसे कंप्लीट होगा वैसे हम लोग फाइल करेंगे उसमें।
मतलब एक एक केस में आप लोग अलग अलग फाइल कर रहे हैं।
जी हाँ, एक एक करके बेल होते ही जाएगा। अब निकलेंगे तो तीनों में बेल होने के बाद ही बाहर आ पाएंगे।
तो अभी जो है वो बेल पे किस मामले में है सर? एक जो है देवघर कोषागार में तो आप लोगों ने फाइल किया हुआ है, इसके पहले।
एक RC 20A 96 में जो 2013 में उनको सजा हुई थी, तो उसमें माननीय उच्चतम न्यायालय के द्वारा उनको बेल ऑलरेडी ग्रांटेड है।
धन्यवाद सर। प्रभात कुमार जी, साफ तौर से उनका मानना है कि दो मामले जो हैं, अगर इस मामले में उनको बेल मिल जाता है तो दो मामले में वो बेल पे होंगे और दो जो पेंडिंग होगा उसमें फ्रेश बेल के लिए वो लोग अप्लाई करेंगे। लेकिन अभी जो है कोर्ट जो है उसने फाइनल डिसीजन कुछ नहीं लिया है। जाहिर तौर पे काउंटर एफिडेविट फाइल करने को कहा गया है। उसके बाद हाई कोर्ट का क्या जो है ऑब्जर्वेशन होता है या किस तरह का वहाँ से वर्डिक्ट आता है, इस पर सब कुछ डिपेंड करेगा। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची।